मैं मनिशा भारदवाज मैं अपने यूटूब चानल पर आप सभी का स्वागत करती हूं और आज मैं सेयर करने वाली हूं रोस्टेट पोहा फराई तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और बिना इसकीप किये वीडियो गोल आज तक जरूर देखें पर आज बनाने के लिए हमें इंसाडी सामंगरी किया वेशकता है एक बोहा हल्दी पाउडर चिली फ्लेक्स ब्लेक सॉल चाट मशाला सूखा नार्यल जिससे हमने पीचिस में कट कर लिया है बादाम इसे भी मैंने दो टुक्रों में काट लिया है काजू को भी मैंने टुक्र श्ला और रही मिर्चे और तेल तो चलिए हम बनाना स्टाट करते हैं कि यह ऩलिया एक फ्राइपिंग्स को चलला दिया है कि पेन हमारे गर्म हो चुका है अब इसमें तेल ढाल देते हैं कि हमें हमारे मिज़ने पूपा को डालेंगे अब हम इसे निकाल लेते हैं निकाल के हम इसे टिजू पिपर के ऊपर डाल देंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा ओयल जो है वो निकल जाए वापस से हम इसमें पुह डाल देते हैं बस अब हमीसे निकाल लेंगे बाकी की बच्चेवे पुहा को भी हम इसी तरीके से प्राई करके निकाल लेते हैं सारे पुहा को हमने कर लिया है अब हम इसमें मुंफली को डाल देंगे और इसे भी हम फ्राई कर लेता हैं अब हम इसे निकाल लेते हैं अब हम इसमें काजू डाल देते हैं अब हम इसे भी हम कर लेंगे श्राई काजू बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है अब हम इसे निकाल लेते हैं अब हम इसमें पादाम को डाल देते हैं कर लेंगे अब हम इसे निकाल लेते हैं अब हम इसमें नारियल को डाल देते हैं कर लेंगे अब हम इसे निकाल लेते हैं अब हम इसमें किस्मिस को डालेंगे और किस्मिस को बस एक से दूब से कैम के लिए इसे जादा नहीं करना है आप चाहे तो इसे ऐसे भी डाल सकते हैं लेकिन फ्राय करने के बार इसका टेस्ट बहुत अच्छा जाता है बस हो गया अब हम इसे निकाल लेते हैं अब हम गैस पे एक कराही को चरह दिये हैं किए हम इसमय एक चंबच तेट बाहने इसमें बाहत थोड़ा सा में तेटड़ आलया चुछे बाटले लिए हम इसमें forty me Kris मिर्ची डाल देते हैं और हरी मिर्ची और कड़ी पत्ता हो गया प्राइब हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देते हैं और इसे आधा मिनट के लिए भूल लेते हैं इसे इसका कच्छा पन जो है वो खत्ब हो जाएगा अधना है मैं अजो निस कि अ यह मैं मी कड़ी इसमें फ्राइब हम प्राइर करके रखे इड के रखें दया है इसे करेंगे हम अची तरह से Мिक्स अब हम इतने जो प्वों फ्राइड था उसे ताल रेते हैं और इसे भी हम कड़ लेते हैं Second लेजिए यह मिक्स हो चुका है अब हम इसमें चाट मशाला नमक काला नमक चिली फ्लेक्स अब हम गैस को आफ कर देंगे और इन सभी को अच्छी करीके से मिक्स कर लेंगे ब्लैक पेपर आप अबया चाहे तो डालना सकते हैं ला तो इसके बगैर भी आप ना एक बार इस पोहा फ्राइक नमकीन को बना करके जरूर ट्राइ करें अगर आप एक बर बना लेंगे तो आप कभी भी मार्केट से ख़ड़िद के नहीं लाएंगे लेजिए हमारा पोहा फ्राइनम की इंतयार है और इसे आप एयर टाइट डबा में इस्टोर करके 3-4 हपतों के लिए रख सकते हैं और यह बहुत ही क्रिस्पी और यम्मी होता है इसे आप बना के रख लिजिए और साम के चाय के साथ इसे लेजिए बहुत अच्छा लगेगा तो अगर आपको हमारा पोहा फ्राइनम की इंत बनाने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक सेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू